पूरी टीम आपको नवरात्री की हार्विंग बधाई देता है माता से प्रार्थना है कि वे पूरे नौ दिना कर आपके घर को खुशियों से भर दे शक्ति कपूर रक्तधार शदासिव अमरापूर कर के महरानी किरदार में निर्देशक अजित वर्मा अपनी आने वाली हिंदी फिल्म रक्तधार के प्रचार में आज कल व्यस्त है प्रचार के दौरान मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा फिल्म सड़क में महरानी का किरदार निभाया था इस तरह की फिल्म कभी नहीं देखी गई सड़क फिल्म से किर्णरों के प्रती लोगों के मन में कई गलत विचार आ गये हैं उस फिल्म के बात से ही किसी ने किर्णरों को सकरात्मक सोचते नहीं देखा वो किरदार बहुत ही अच्छा निभाया गया था पर किनरों के साथ नियाइड नहीं था पर मुझे पूरा विश्वास है कि फिल्म रक्तधार से लोगों के मन में सकारात्मक सोचाएगी दोनों किरदारों का अभी नए बिल्कुल अलग है रक्तधर में शक्ती कपूर्स अकरात्मक्तिदार निभा रहे हैं वहीं सदा सीव अमरापूर कर्ण नकारात्मक्तिदार निभाए थे उन्होंने जनता से आग रखिया कि फिल्म के चरित्र को एक भावनासों कि आतरा के रूप में देखे और उस संदेश को दिमाग में प्रती बिम्बित करने के लिए और वास्तिविक जीवन में दूसरे को सीख दे सके जब आप फिल्म देखते हैं तो ध्यान रखें कि या मेरी जिन्दगी का सबसे बहतरीन काम है मैंने फिल्म में 22 साल का जीवन दिया है मैंने उनकी जीवन के हर पहलू को ध्यान में रखते हैं फिल्म को बनाया है लोगों से अनुरोध है कि फिल्म को देखने के बाद किंदरों के प्रती अपनी सोच बदलें फिल्म का ट्रेलर प्रेम, राजनितिक बदला और समा से संधर्ष की कहानी के बारे में एक छलक देता है फिल्म में राज चोहान, मुकेश रिशी, सहबाज खान, एहसान खान, दीपसिखा नागपाल, मनीज खनना, संचिता बैनर जी ने अभिने किया है अजीत वर्माद्वारा निर्देशित फिल्म, धननजे, ड्वान पाटिल और राजन गुपता द्वारा सहीक्त रूप से बनाई गई है यह फिल्म 6 अक्टूबर 2017 को पूरे भारत में एक सास रिलीज होगी भोजपुरी फिल्मों के हरेक अफ्डेट को जाने के लिए स्टेक अनेकें पित भोजपुरी फिल्मी करता